गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, शुरू करते हैं आज कुछ नया सीखना। सबसे पहले है आज की दिनांक जो कि है सिक्सटीन यानी कि सोलह ग्यारह यानी कि नवंबर 2020 हिंदी कार्यपत्रिका नंबर 109 कक्षा दो अपना सेक्शन लिखेंगे रिमझिम। आज की पाठ की कहानी है अधिक बलवान कौन। अपना नाम और अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। विलोम शब्द, बच्चों आज हम करेंगे विलोम शब्द। नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप? आइए आज हम कुछ नया सीखें। नीचे अधिक बलवान कौन कहानी से कुछ वाक्य लिए गए हैं, इन्हें पढ़िए और समझने का प्रयास कीजिए। मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ। हवा ने अपनी ताकत दिखानी शुरू की। अंत में आदमी ने कोट उतार दिया। अब इन्हें पढ़िए। अधिक, कम, ताकत, कमजोरी, शुरू, खत्म, उतारना, पहनना। ऊपर लिखे शब्दों के जोड़ों में दोनों शब्दों का अर्थ एक दूसरे के विपरीत यानी कि उल्टा है। किसी शब्द का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को हम विपरीत शब्द या विलोम शब्द कहते हैं। बच्चों ये होते हैं विलोम शब्द जो एक दूसरे के बिल्कुल उल्टे होते हैं। जैसे अधिक मतलब ज़्यादा, कम, अधिक का उल्टा हो जाएगा कम। इसी तरह शुरू का उल्टा खत्म, ताकत का उल्टा कमजोरी, उतारना का विपरीत पहनना। इन्हें बोलते हैं विपरीत शब्द जो एक दूसरे के उल्टे होते हैं। प्रश्न वन, आइए बच्चों अब हम कुछ और शब्दों व उनके विलोम शब्दों का अभ्यास करते हैं। हंसना, रोना, गर्म, ठंडा, गर्मी, सर्दी, ऊपर, नीचे, कम, ज़्यादा, दिन, रात। तो बच्चों ये है विलोम शब्द यानी कि ये अर्थ में एक दूसरे के बिल्कुल उल्टे हैं। आप ये पढ़ते हुए मुझे अपनी वीडियो ज़रूर भेजें और इनको अच्छे से कॉपी में भी लिखें। प्रश्न दो, नीचे कुछ शब्द और उनके विलोम यानी कि उल्टे अर्थ वाले शब्द दिए गए हैं, उन्हें ढूंढकर सही जगह पर आपको लिखना है। देखिए इस बॉक्स में कुछ शब्द हैं, वो आपको नीचे लिखने हैं बाहर। अब बाहर का उल्टा यानी कि विलोम शब्द क्या होगा? बाहर का विलोम शब्द होगा अंदर, तो आप यहाँ लिख देंगे। इसी तरह अंधेरा का उजाला, पुराना नया, दूर पास, छोटा बड़ा, नुकसान फायदा। तो ये विलोम शब्द आप इनके आगे लिख देंगे और उनको अच्छे से पढ़ेंगे और उनके अर्थ को समझेंगे। प्रश्न थ्री, रेखांकित शब्दों के विलोम शब्द खाली जगह में लिखकर वाक्य को पूरा कीजिए। अब आपको जो जिनके नीचे लाइन है उनका उल्टा यानी कि विलोम शब्द लिखना है। बिंदु की पेंसिल लंबी है जबकि पिंटू की पेंसिल लंबी का विलोम शब्द क्या होगा? छोटी।
छो, छोटी है। खरगोश तेज दौड़ता है, लेकिन कछुआ धीरे। तेज का विलोम धीरे। तो बच्चों, अब आप अभिभावकों के लिए सुझाव, अभिभावकों यानी कि आपको अपने पेरेंट्स के साथ या घर में किसी बड़े के साथ ही खेल खेलना है। बच्चों के साथ एक खेल खेलिए जिसमें आप बच्चों को कुछ करने के लिए कहें और वे उसका विपरीत करेंगे। जैसे आप बोलोगे बैठो तो बच्चे खड़े हो जाएँगे, ठीक है। इसका उल्टा करना है जो भी आप करेंगे। ये गेम खेलते हुए आप मुझे अपनी वीडियो भी भेज सकते हैं। तो बच्चों, उम्मीद है कि आपको अच्छे से काम समझ में आ गया होगा। आज का काम अच्छे से पढ़ें, इस काम को पढ़ते हुए अपनी वीडियो भी बनाकर भेजें मुझे। और अगर आपको कुछ भी समझना आए तो मुझसे ज़रूर पूछें। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखना है। जब भी बाहर जाएं मास्क पहन के जाएं और अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से ज़रूर धोना है। टेक केयर बच्चों, धन्यवाद।